तो भाई साहब, अगर आपको HDFC bank का credit card चाहिए और इस वीडियो पे आप क्लिक किए हो ना तो पूरी वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। मैं आज आपको credit card दिलवा कर ही रहूंगा। आज के वीडियो में मैं आपको ए टू जेड प्रोसेस बताऊंगा कि HDFC bank में credit card के लिए आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, साथ में इस credit card को आप कैसे ले सकते हैं। HDFC bank में आपका अकाउंट हो या ना हो वो मैटर नहीं करता है, आप यहाँ पर HDFC bank का credit card apply करके ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने तीन लोगों का credit card apply किया था, जिसमें से दो लोगों का credit card यहाँ पर अप्रूव करके दे दिया गया है और एक अच्छा लिमिट के साथ यहाँ पर दे दिया गया है। किसी भी तरह का यहाँ पर इनकम प्रूफ, आईटीआर कोई भी यहाँ पर अपलोड नहीं किया हूँ। बेसिक कुछ इंफॉर्मेशन यहाँ पर सबमिट किया हूँ, केवाईसी को कंप्लीट किया हूँ और ये credit card हमें जो है मिल गया है। दोस्तों, जब भी कहीं पे ऑफर आता है ना, चाहे फ्लिपकार्ट हो, अमेज़न हो या मिंत्रा ही क्यों ना हो, वहां पर दो credit card का जिक्र हमेशा होता है। पहला होता है एसबीआई का credit card और दूसरा होता है HDFC bank का credit card. लेकिन एसबीआई का credit card अप्रूव कराना काफी ज्यादा मुश्किल हो जाता है, तो वहां पर आप जो है ना HDFC bank का credit card apply कर सकते हैं और इस credit card को आप ले सकते हैं। अब देखो यहाँ पर ना HDFC के वेबसाइट पर अगर आप जाते हो तो वहां पर आपको ढेर सारा credit card देखने को मिल जाता है, लगभग 30 से 40 credit card है। तो वहां पर आप कंफ्यूज हो जाओगे कि आपके लिए बेस्ट credit card कौन सा होने वाला है। तो इस वीडियो में मैं आपको चार credit card सजेस्ट कर रहा हूं। इसमें से जो भी credit card आपको सजेस्ट किया जाएगा HDFC bank की तरफ से, तो इनमें से credit card को आप ले सकते हैं। अब देखो ऐसा है ना यहाँ पे HDFC bank में कि आप खुद से जाकर कोई भी एक credit card के लिए अप्लाई आप नहीं कर सकते हो। यहाँ पर HDFC में जब आप अप्लाई करने जाओगे और जब भी अपना कुछ इंफॉर्मेशन यहाँ पर सबमिट करोगे तो HDFC सामने से आपको तीन चार credit card सजेस्ट करेगा और बोलेगा कि इसमें से आपको जो भी अच्छा लग रहा है वो credit card के लिए आप जो है ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पर चार credit card सजेस्ट कर रहा हूँ बेनिफिट के हिसाब से। इनमें से जो भी credit card आपको सजेस्ट किया जाएगा वो आप जो है ले सकते हैं, क्योंकि ये credit card जो है ना हर चीजों के लिए बेस्ट होता है, चाहे ऑनलाइन या ऑफलाइन शॉपिंग कर रहे हैं या कहीं पर भी आप स्पेंड कर रहे हैं। तो पहला credit card यहाँ पर आ जाता है HDFC money back credit card, दूसरा credit card है इंडियन ऑयल, तीसरा credit card है मिलेनिया और चौथा है टाटा न्यू। ये चार credit card HDFC bank की तरफ से आता है जो कि मोस्ट पॉपुलर credit card है। इनमें से कोई भी credit card आपको सजेस्ट किया जाएगा HDFC bank की तरफ से तो आप वहां पर उसको सेलेक्ट करके अप्लाई कर सकते हैं। साथ में जब भी वहां पर अप्लाई करने जाएंगे तो वहां पर उस credit card के बारे में आपको सारा इंफॉर्मेशन देखने को मिल जाएगा, जो कि मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा भी। तो चलिए जानते हैं credit card के लिए अप्लाई कैसे करना है, साथ में केवाईसी कंप्लीट करके इस कार्ड को कैसे लेना है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको HDFC bank का अप्लाई लिंक दे दूंगा, इस पर क्लिक करके तीन स्टेप में यहाँ पर HDFC bank का credit card apply कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपको एक मोबाइल नंबर डाल देना है, उसके नीचे आप डेट ऑफ बर्थ या पैन कार्ड नंबर में से दोनों में से कोई एक चीज यहाँ पर डाल देंगे। डेट ऑफ बर्थ में ध्यान ये रखना है कि आपका एज 21 से ज्यादा होना चाहिए और नीचे आप पैन कार्ड नंबर भी डाल सकते हैं। दोनों में से कोई एक चीज नीचे आप डाल दो। उसके बाद गेट ओटीपी पर क्लिक कर दो। आपने जो नंबर दिया है उस नंबर पर ओटीपी जाएगा, आपको ओटीपी डालकर आपको वेरीफाई कर देना है और व्यू द बेस्ट कार्ड पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपका फर्स्ट स्टेप जो है ओपन हो जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको फर्स्ट नेम डाल देना है, तो आपके नेम में जो भी आपका फर्स्ट नेम है वो डाल देंगे। नीचे मिडिल नेम में आप अपना मिडिल नेम डाल देंगे, ये ऑप्शनल है, अगर आपके नाम में मिडिल नेम नहीं आता है तो इसको आप छोड़ देंगे और लास्ट नेम में आप अपना लास्ट नेम डाल देंगे। योर जेंडर में आपको ये बताना है कि आप मेल है या फीमेल है या थर्ड जेंडर है, तो आप सेलेक्ट कर लेंगे। Enter your date of birth पर क्लिक करके आपको अपना ओरिजिनल डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। जो आपका डेट ऑफ बर्थ डॉक्यूमेंट पे है वही डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे सेलेक्ट कीजिएगा, नहीं तो आगे चलकर जो है एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। योर पर्सनल ईमेल एड्रेस पर क्लिक करके आपको अपना एक ईमेल एड्रेस दे देना है जिस पर आपको जो है credit card के बारे में सारा डिटेल भेजा जाएगा। योर एम्प्लॉयमेंट टाइप पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ये बताना है कि आप सैलरी पर्सन है या self-employed है। अब देखो यहाँ पर आप एक चीज ध्यान देना कि अगर आपको सैलरी मिलता है तो आपको सैलरी पर क्लिक कर देना है। अगर आप कोई बिजनेस वगैरह करते हैं, दुकान वगैरह चलाते हैं तो यहाँ पर आपको self-employed पर क्लिक कर देना है। लेकिन अगर आप स्टूडेंट है और हाउसवाइफ है और रिटायर्ड है तो हो सकता है कि इन तीनों पे आपको जो है credit card ना मिले, तो आप जो है सैलरी और self-employed में से ही कोई आप सेलेक्ट कीजिएगा। अगर आप रिटायर्ड भी है लेकिन किसी अच्छे पोस्ट से रिटायर्ड है तो आप रिटायर्ड भी सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन ज्यादा चांस है कि स्टूडेंट और हाउसवाइफ पे credit card आपको ना मिले। नीचे आपको कंपनी नेम में आपको अपना कंपनी का नेम डाल देना है। तो देखो जो भी कंपनी में आप काम करते हो अपने हिसाब से डाल सकते हो। तो योर कंपनी नेम में आप कुछ भी डाल सकते हो। अगर कोई दुकान वगैरह आप चला रहे हो तो आप यहाँ पर जो है कंपनी नेम में आप डाल सकते हो। करंट डेजिग्नेशन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ये बताना है कि आप जो कंपनी में काम कर रहे हो इसमें किस पोस्ट पे आप काम कर रहे हो। आप मैनेजर हो, सुपरवाइजर हो या यहाँ पर कंपनी के ऑनर हो, तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। योर जीएसटी पर आपको जो है यहाँ पर कुछ भी नहीं डालना है, इसको आप छोड़ देंगे। योर वर्क ईमेल एड्रेस में आपको एक और ईमेल एड्रेस डाल देना है। तो यहाँ पर दो ईमेल एड्रेस डालने का ऑप्शन मिल रहा है। पर्सनल ईमेल एड्रेस में जो है आप एक ईमेल एड्रेस डालेंगे जो आपको जो है रिसीव होगा HDFC bank की तरफ से जब भी कोई ट्रांजेक्शन वगैरह होगा तो। और your, your work email address में आप जहां पर काम करते हो उसका ईमेल एड्रेस आप डाल सकते हो। तो अगर आपके पास दो ईमेल एड्रेस है तो दोनों में जो है अलग अलग डाल सकते हो। अगर आपके पास सेम ईमेल एड्रेस है तो दोनों में सेम ईमेल एड्रेस डाल सकते हो। अब नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर जो है चेक बॉक्स मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब दो, दोस्तों इस पर जैसे क्लिक करोगे ना और चेक बेस्ट ऑफर पर क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पर जो है ना एक और चीज ओपन हो जाएगा जिसमें आपको सबसे पहले अपना एड्रेस सेलेक्ट कर लेना है। अब देखो यहाँ पर बोला जा रहा है ना कि आपको जो है ना मेलिंग एड्रेस सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे इक्वाफिक्स की तरफ से जो है ना ऑटोमेटिक आ जाता है, जो कि आपके पैन कार्ड और आधार कार्ड से एड्रेस आपका ले लिया जाता है। तो अगर आपको ये सही कर, आ, मतलब यही एड्रेस रहने देना है तो आप इक्वाफिक्स वाले पर क्लिक कर दोगे, नहीं तो सबसे ईजी है कि भाई आप इंटर मैनुअली पर आप क्लिक कर दो। इस पर आप जैसे क्लिक करोगे तो आपके सामने जो है एड्रेस बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पर address line one, address line two में आप अपना एड्रेस डाल देंगे।
एड्रेस लाइन थ्री ऑप्शनल है, इसको आप छोड़ देंगे। पिन कोड वगैरह, स्टेट वगैरह ये सब आप डाल देंगे। अब ये सब डालने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है कि जैसे आप ये सब डालोगे तो नीचे अगर आप ध्यान दोगे तो नीचे आपको क्या करना है कि आपको जो है ना अपने घर के बारे में बताना है कि आप जहाँ पे रह रहे हो ना तो वो आपका घर है या रेंटेड पे रह रहे हो। तो उस पर आप जैसे क्लिक करोगे ना तो यहाँ पर आ जाएगा कि कंपनी प्रोवाइड किया है या ऑन बाय पेरेंट है या पेइंग गेस्ट में रह रहे हैं या हॉस्टल में रह रहे हैं, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर सेलेक्ट कर लोगे। अगर आपका खुद का घर है तो यहाँ पर ऑन बाय पेरेंट पर क्लिक कर देंगे अगर आपके पेरेंट के घर है तो, और अगर आपका खुद का घर है तो ऑन बाय सेल्फ या स्पॉन्स पर आप क्लिक कर देंगे। फिर नेक्स्ट स्टेप पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको थोड़ी देर इंतजार करना पड़ेगा, फिर आपको बता दिया जाएगा कि आप किस किस credit card के लिए एलिजिबल है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मुझे तीन credit card के लिए एलिजिबिलिटी बताया जा रहा है। पहला है मनी बैक credit card, दूसरा है स्विगी के लिए credit card और तीसरा है इंडियन ऑयल का credit card. अब देखो मैं चार credit card के बारे में आपको बताया हूं, इन चारों में से कोई भी credit card यहां पर देखने को मिल जा रहा है तो आप उसे ले सकते हैं। अब जैसे कि देख सकते हो कि यहाँ पे जो भी credit card है उस पर आप जैसे क्लिक करोगे तो उसके बेनिफिट के बारे में नीचे देखने को मिल जा रहा है। जैसे कि देख सकते हो कि मनी बैक में अगर आप ये credit card लेते हो तो यहाँ पर टेन एक्स रिवॉर्ड पॉइंट मिलेगा अगर आप अमेजन पर, फ्लिपकार्ट पर, रिलायंस में या स्विगी पे, ये सब जगह पर अगर आप शॉपिंग करते हो तो। और फाइव एक्स रिवॉर्ड पॉइंट मिल जाएगा ईएमआई के स्पेंड पे। और यहाँ पे जो है ना टू कैशबैक पॉइंट जो है ना एवरी डेढ़ सौ रुपये स्पेंड पर आपको मिल जाएगा। और नीचे मोर बेनिफिट पर क्लिक करके आप वो भी देख सकते हो। और स्विगी के लिए आपको पता ही है कि अगर स्विगी के लिए credit card लेते हो तो स्विगी से जब भी कोई फूड ऑर्डर करोगे तो उस पर अच्छा खासा डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। और इंडियन ऑयल का भी यही है कि भाई अगर आप इंडियन ऑयल का credit card लेते हो तो अगर आप पेट्रोल वगैरह लेते हो तो आपके लिए बेस्ट होगा। अब देखो यहाँ पर एक चीज मैं आपको और बता दूं कि जो भी credit card ले रहे हो ना उस credit card के नीचे आपको जो है ना फी भी देखने को मिल जाएगा। जैसे कि मनी बैक का अगर credit card लेते हो तो यहाँ पर पांच सौ रुपये जो है ज्वाइनिंग फी और रिन्यूअल फी लगने वाला है। लेकिन अगर इस credit card से एक साल के अंदर में पचास हजार यूज कर लेते हैं, इस credit card से स्पेंड कर लेते हैं, तो नेक्स्ट ईयर से जो भी आपका लगने वाला रहेगा ना वो नहीं लगेगा, कोई भी रिन्यूअल फी या कोई भी जो है किसी भी तरह का फी आपको नहीं लगेगा। स्विगी के लिए भी सेम है कि दस परसेंट का जो है ना कैशबैक आपको मिलेगा जब भी स्विगी से कुछ भी आप ऑर्डर करेंगे तो। और बाकी सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है, इसका भी देख सकते हो रिन्यूअल फी और ज्वाइनिंग फी फाइव हंड्रेड है। लेकिन इसमें यह है कि भाई दो लाख स्पेंड करोगे तब जाकर नेक्स्ट ईयर से जो है ना आपका रिन्यूअल फी माफ किया जाएगा, यानी कि वेव ऑफ किया जाएगा, जिसमें जो है ये काफी ज्यादा है दो लाख स्पेंड करना एक साल के अंदर में, और वो भी स्विगी पे या कहीं पे भी, मतलब लेकिन स्विगी के लिए credit card है तो ये भाई ये मेरे लिए बेस्ट credit card बिल्कुल भी नहीं है, तो इसको मैं अवॉइड करूंगा। तीसरा credit card है यहाँ पे इंडियन ऑयल, तो मेरे लिए ये बेस्ट credit card है क्योंकि मैं पेट्रोल वगैरह भी लेता हूँ। तो अगर आप इंडियन ऑयल का credit card लेते हो तो यहाँ पर देख सकते हो कि पचास लीटर जो है ना फ्यूल आपका एक साल में बच सकता है अगर इस credit card को यूज करके फ्यूल लेते हो तो। और फाइव परसेंट का स्पेंड जो है ना फुल पॉइंट पर भी आपको देखने को मिल जाएगा।
एनुअल फी ज्वाइनिंग फी के बारे में बात करें तो देखो 500 है, लेकिन इसमें यही है कि भाई पचास हज़ार आप एक साल में यूज कर लेते हैं तो नेक्स्ट ईयर से आपका रिन्यूअल फी नहीं लगेगा। तो ये credit card बेस्ट है क्योंकि कहीं पर भी आप यूज कर पाएंगे और ऐसा नहीं है कि इंडियन ऑयल पर ही यूज कर पाएंगे, आप इस credit card को कहीं पर भी यूज कर पाएंगे, फ्लिपकार्ट पर, अमेजन पर, कहीं पर भी इस credit card को यूज करके आप शॉपिंग वगैरह कर सकते हैं ऑनलाइन या ऑफलाइन। तो मेरे लिए credit card बेस्ट है तो मैं इस पर क्लिक कर दूंगा और नीचे आई कंफर्म पर क्लिक करके मैं नेक्स्ट स्टेप पर चले जाऊंगा। गेट दिस कार्ड पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको ऑफिस एड्रेस दे देना है। तो देखो जहां पर भी आप काम करते हो उसका ऑफिस एड्रेस दे सकते हो आप, और मान लो कि अगर कहीं पे आपका शॉप है तो उसका भी एड्रेस आप यहाँ पर दे सकते हो। तो यहाँ पर सिंपल है कि address line one, address line two में अपना ऑफिस एड्रेस दे देना है। एड्रेस लाइन थ्री में ऑप्शनल है तो इसको आप छोड़ देंगे। पिन कोड डाल देंगे, आपका ऑफिस कहाँ है वहां का, और सिटी या स्टेट यहाँ पर आपको डाल देना है और उसके बाद आपको जो है ना कंटिन्यू पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पे आपके सामने टर्म्स एंड कंडीशन आ जाएगा। टर्म्स एंड कंडीशन पर आपको क्लिक करके सबमिट एंड वेरीफाई पर आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं एक चीज बता देता हूँ पहले ही कि अगर आपका HDFC में पहले से अकाउंट है तो यहाँ पर आपको केवाईसी करने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आपका HDFC बैंक में पहले से अकाउंट नहीं है तो कैसे केवाईसी वगैरह करना है वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो पहले ये बता देता हूं कि HDFC में अगर आपका अकाउंट है तो सिंपल है कि आप अपने बैंक अकाउंट से इसमें लॉगिन कर लेंगे, या तो आप डेबिट कार्ड, एटीएम कार्ड से लॉगिन कर सकते हैं, या आधार कार्ड से लॉगिन कर सकते हैं, या नेट बैंकिंग से लॉगिन कर सकते हैं। तो HDFC में अकाउंट है तो ये सबसे लॉगिन करेंगे तो आपको केवाईसी वगैरह करने की जरूरत नहीं पड़ेगा और डायरेक्ट आपके एड्रेस पर जो है credit card भेज दिया जाएगा। तो यहाँ पर क्या करना है कि अगर आप आधार से करना चाहते हो तो सिंपल है, आप आधार कार्ड पर क्लिक करोगे और आधार कार्ड का नंबर डाल देंगे, उसके रजिस्टर्ड नंबर पर ओटीपी जाएगा, ओटीपी से वेरीफाई कर देंगे। ऐसे ही वेरीफाई करेंगे आपका एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा और आपका credit card जो है ना कुछ ही दिनों के अंदर में आपके घर पर दे दिया जाएगा। लेकिन अगर आपका HDFC बैंक में अकाउंट नहीं है तो क्या होगा कि जैसे ही आप कार्ड सेलेक्ट करोगे और टर्म्स एंड कंडीशन सेलेक्ट करके नेक्स्ट स्टेप पे जाओगे तो आपके सामने केवाईसी का ऑप्शन आ जाएगा, जिसमें आपको जो है ना केवाईसी कंप्लीट करना पड़ेगा। तो केवाईसी कंप्लीट करने के लिए भी आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आप आधार कार्ड से केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं, या आधार बायोमेट्रिक पर क्लिक कर सकते हैं, या आप कर सकते हैं फिजिकल वेरीफाइड डॉक्यूमेंट पे। तो देखो सबसे इजी है आधार बेस्ड डॉक्यूमेंट पे, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट स्टेप में जाएंगे तो यहां पर आपको आधार कार्ड का नंबर डाल देना है और आधार कार्ड का नंबर डालने के बाद आपको गेट ओटीपी पर क्लिक करके अपने आधार कार्ड को वेरीफाई कर देना है। अब दोस्तों जैसे वेरीफाई करेंगे ना तो आपका एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा। और हो सकता है कि यहाँ पर आपका एप्लीकेशन सबमिट हो जाए या नेक्स्ट स्टेप में आपको डायरेक्ट वीडियो कॉल के केवाईसी के लिए भी ऑप्शन आ सकता है। अगर आपका जो है सबमिट हो जाता है एप्लीकेशन तो आपको मैसेज पे और ईमेल एड्रेस पर जो है ना केवाईसी का लिंक भेज दिया जाएगा। उस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका केवाईसी वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे बताया जा रहा है कि बहत्तर घंटे के अंदर में आपको केवाईसी को कंप्लीट कर लेना है। स्टार्ट वीडियो केवाईसी पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका केवाईसी के लिए ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पर जो भी परमिशन मांगा जाएगा कैमरा का, माइक का, उसको आपको यहाँ पर परमिशन दे देना है। परमिशन जैसे ही दे देंगे HDFC बैंक की तरफ से एजेंट आपके जुड़ जाएंगे, जो आपसे कुछ बेसिक कुछ इन्फॉर्मेशन पूछेंगे और आपका केवाईसी कंप्लीट कर देंगे। इन्फॉर्मेशन में ये पूछेंगे कि आपका नाम क्या है, आपने आपका आधार कार्ड दिखाओ, उसके बाद आपका वो फोटो क्लिक कर लेंगे वीडियो कॉल पे ही और आपका केवाईसी वगैरह कंप्लीट कर देंगे। केवाईसी वगैरह जैसे ही कंप्लीट कर देंगे उसके बाद आपका credit card का जो है ना सारा डिटेल आपको दिखने को मिल जाएगा और फिजिकल credit card जो है वो आपके 10 से 15 दिन के अंदर में या 7 से 8 दिन के अंदर में आपके घर पर जो है डिलीवर कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर जैसे ही आपका केवाईसी कंप्लीट होगा ना, आपको मैसेज पे और ईमेल पे सारा डिटेल भेज दिया जाएगा। 5 से 6 दिन के अंदर में ये credit card आपके एड्रेस पर दे दिया जाएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके आप जरूर बताना और फ्यूचर में आप ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो वीडियो को LIKE करके चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना। Good bye, take care.